दोस्तों बोंटे बोक मिरग अपने अनोखे वैवार के लिए जाने जाते हैं जो इन्हें अन्य पिरजातियों से अलग करता है ये खुपसूरा जानवर अत्यदिक समाजिक होते हैं और अक्सर छोटे जुंडों में शान्ती पूर्वक चरते हुए पाए जा सकते हैं इनके समुओं के भीतर एक सक्त अदानो किरम होता है जिसमें पिरमो मिरग आगे बढ़ते हैं बोंटे बोक का एक आकरशक वैवार इनका विशिष्ट प्रॉकिंग पिरदर्शन है इसमें मिरग अपने चारों पेरों को फैला कर हवा में छलांग लगाता है ऐसा वैवार जिसे संचार का एक रूपिया संभाविफ साती या पिर्टी ध्वंदियों के लिए अपनी तागत और चपलता दिखाने का एक तरीका माना जाता है अपने समाजिक स्वयवाओं के बावजूद बॉन्टे बोग काफी छेत्रिय होते हैं ये अपने छेत्र को गोबर के ढेर और अपने चेहरे पर इस्तित गिरंतियों से सिराव के साथ चिन्नित करते हैं ये ऐसी माहिस्तापित करने और पडोसी जुन्डों के साथ संगर्स को रोकने में मदद करती हैं जब संभोग की बात आती है तो बॉन्टे बोग मिरगों का एक अनूठा प्रेमला पनुष्टान होता है नर पिर्बोतु के विस्तरत पिरदर्शन में सामिल होते हैं जिसमें पिर्तिद्वंदियों को भगाना और मादाओं को आकर्शित करने के लिए तागत और चपलता का पिरवावशाली पिरदर्शन करना शामिल है बॉन्टेबोक मिरग दश्चिन अफ्रीका लेसोतो और नामबिया में पाया जाता है यह एक लंबा मद्यमाकार का मिरग है यह आमतोर पर पंदे पर 75 से 105 सेंटिमीटर उंचे होते हैं और सीर और शरीर के साथ लंबाई लगभग 110 से 215 सेंटिमीटर के बीच होती है उंच 25 से 65 सेंटिमीटर लंबे होती है और इसके शरीर का वजन 40 किलोग्राम से लेकर 160 किलोग्राम तक हो जाता है नरमादाओं की तुलना में थोड़े बड़े और काफी भारी होते हैं बॉन्टे बॉक एक चाकलेट ब्राउन रंग का होता है जिसमें सफेद निचला भाग और माते से नाग की नोग तक एक सफेद पट्टी होती है हाला की ज्यादतर बिलेस बॉक में आँकों के पास सफेद रंग में एक भूरी पट्टी होती है बॉन्टे बॉक की पूँच के चारो और एक विशिष्ट सफेद पैचुबी होता है बॉन्टे बॉक के सींग विर्णा के आकार के और इस पश्ट रूप से चल्लेदार होते हैं ये दोनों लिंगों में पाई जाते हैं और आदे मीटर तक की लंबाई तक पहुंश सकते हैं बिलैस बॉक हाई वेल्ड में रहते हैं जहाँ वे छोटी घास खाते हैं जब की बॉन्टे बॉक तटी एफ इनबॉस और रेनो इश्टर वेल्ड तक ही सीमित हैं ये दिंचर होते हैं हलकि ये दिन की गर्मी के दोरान अराम करते हैं जुंड में केवल नर केवल मादाय होती है या मिश्रित भी होते हैं। बॉन्टे बॉक अच्छे कुदने वाले जानवर नहीं होते हैं। लेकिन यह चीजों के नीचे रहांगने में बहुत अच्छे होते हैं। परिपक्व नर्चेत्र बनाते हैं। और पिरदर्शन में अन्ये नरों का सामना करते हैं और कभी-कभी उन से लड़ते भी हैं पिरजनन की बात करें तो बॉन्टे बोक मिरगाकरशक जीव हैं इन सुन्दर जानवरों में एकनूटी संबोक प्रणाली होती हैं जिसमें पिरमुक नर छेत रिस्तापित करते हैं और मादाओं के लिए पिर्तिस परदा करते हैं संबोक का मौसम आमतोर पर गर्मियों के आखिरी महीनों में होता है जब मौसम गर्म होता है इस दोरा नर बॉन्टे बॉक मादाओं को आकरशित करने के लिए फिरवोतु के तेज पिरदर्शन में सनलगन होते हैं इसमें मुखरता मुद्रा और पिर्तिद्वेंदी नरों के साथ शारिरिक लड़ाई भी शामिल हो सकती है। इन पिर्तर्षनों के विजेता को अपने छेत्र में कई मादाओं के साथ संभोग करने का धिकार मिलता है। एक बार जब मादा किसी नर दुआरा सफलता पूर्वक रोमांस निवेदन कर लेती हैं, तो वे लगबग आठ महिने की गर्वदारन अवदी के बाद एक बच्छडे को जन्म देती है। पूचानिय मिरक पिरजातियों के विप्रीत बॉंटेबोक बच्छडे जन्म के तुरंत बात खड़े होने और चलने में शक्षम होते हैं, जिससे वे जल्दी से जुन्ड में शामिल हो जाते हैं और संभाविज शिकारियों से बच जाते हैं। मादा बॉंटेबोक अपनी मजबूत मात्र प्रिविर्ती के लिए जानी जाती है, जो अपने बच्छों को किसी भी संभावित खत्रे से बचाती है। माँ और बच्छडे के बीच का बंदन संतान के जीवित रहने के लिए मैत्कूण हैं, क्योंकि बच्छडे अपने शुरुवाती दिनों में अपनी माँ के मार्ग दर्शन और सनरक्षन पर निर्वार रहते हैं। बोंटे बोग मिरगो की पिरजनन पिरकिरिया इनके वेवार का एक जटिल और आकर्शक पहलू है। फीडर हैं, जो आसानी से पचने वाली छोटी मीटी घासों को चरना पसंद करते हैं। इससे इन्हें पूरे दिन अपनी उर्जा का इस्तर बनाए रखने में मदद मिलती है। घास के अलावा बोंटे बोग कही तरह की जाड़ियां और जड़िबूटियां भी खाते हैं। जो इन्हें जरूरी पोशक्तत्व और विटामिन पिरदान करती हैं। ये पोदे इनके समग्र स्वास्त और तंदरुस्ती को बनाए रखने में मदद करते हैं। जिससे यह सुनिश्चित होता है कि इनका हर संतूलित हो। ये धियान रखना जरूरी है कि बोंटे बोक में एक विशेश पाचनतंत्र होता है। और अपने प्राकृतिक आवास में स्वास्त रहने में मदद मिलती है। बोंटे बोक के पास एक विविद और पुष्टिक आहर होता है जो इनकी अनूटी खाने की आदतों और जीवन शैली का समर्तन करता है। उच गुणवत्ता वाली पोदों की सामगरी पर दियान के इंद्रित करके ये अपने परियावरण में पनपने और अपनी आबादी की संक्या को बनाए रखने में सक्षम होते हैं। इन खुपसूरत जीवों को देखकर बहुत से लोगों के मन में सवाल आता है कि किया बोंटे बोग मिरक को पालतू बनाया जा सकता है तो दोस्तों मैं आपको इस पश्ट बता दू इसका उत्तर है नहीं। क्योंकि बोंटे बोग जंगली जानवर है और इने कुटों या बिल्लियों की तरह पालतू नहीं बनाया जा सकता है। तो फिर से सोचें अधिक उपयुक्त पालतू जानवरों को चुने और इन खुबसूरत जीवों को इनके प्राकिर्तिक वातवरण में घूमने दे। दोस्तो यह याद रखना में कुण है कि बोंटे बोग एक कमजोर पिड़ जाती है। आवास के नुकसान और शिकार के कारण इनकी आबादी की संक्या घट रही है। सनरक्षन करता इन सांदार जानवरों और इनके अनमोल आवास की रक्षा के लिए अथक पिरियास कर रहे हैं। फुल मिलाकर बोंटे बोग मिरग वैवार की एक आकरशक सिरंकला पिरदर्शित करते हैं। जो इनकी समाजिक गतिशीलता छेत्रिय पिरवर्तियों और एदित्ये रोमांस अनोष्ठानों को पिरदर्शित करते हैं। इन वैवारों को समझकर हम इन्शांदार जीवों और उन्जटिल परिस्तितिक प्रणालियों के लिए गहरी सरहना पिराप्त कर सकते हैं। जिन में ये पनपते हैं। दोस्तों यदि आप पशुपक्षियों के बारे में जानने के शोकीन हैं। तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो को भी लाइक कर दें। और नोटिफिकेशन बैल को भी आन कर लें। ताकि आने वाला नया वीडियो आप तक तुरंत पहुंच सके। धन्यवाद।